हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Shivani art classes की आज की क्लास में। कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ बेहतर होंगे और आपकी तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। और इस वीडियो में हम देखेंगे Art Revision Class 23 के अंतर्गत कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके पाश्चात्य कला के प्रश्न स्टार्ट कर दिए गए हैं। तो सभी लोग वीडियो को लाइक करेंगे एंड शेयर करेंगे। चैनल पे जो लोग नए आए हैं वो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे, जिससे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। 25 तक का क्वेश्चन आपको करा दिया गया था। क्वेश्चन नंबर 26 देखेंगे, वृषभों वाला कक्ष शब्द किस गुफा के लिए प्रयुक्त किया गया है? फॉन्ट दे गाम, लास्को, ला कमरेल, अल्तामीरा। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी लास्को। वृषभों वाला कक्ष शब्द किस गुफा के लिए प्रयुक्त किया गया है? लास्को गुफा के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 27 देखिए, स्पेन की किस गुफा में अंगुलियों से बनाई गई रेखाएं हैं? स्पेन की किस गुफा में अंगुलियों से बनाई गई रेखाएं हैं? लास्को, त्राय फ्रेयर्स, अल्तामीरा, ला कमरेली। पाश्चात्य कला की प्लेलिस्ट आप जरूर चेक करेंगे, वहाँ पे सभी कुछ पहले भी दिया गया है। तो यहाँ पर 27 का राइट आंसर हो जाएगा, राइट आंसर है ऑप्शन सी अल्तामीरा। स्पेन की किस गुफा में अंगुलियों से बनाई गई रेखाएं हैं? अल्तामीरा गुफा में। और अल्तामीरा गुफा में गीली भित्ति पर उंगलियों से टेढ़ी मेढ़ी फीते के समान आकृतियां बनाई गई हैं। इस गुफा में अधिकांश बाइसन के चित्र ही बनाए गए हैं और यहाँ से एक प्रसिद्ध चित्र मिला है, घायल वृषभ। ठीक है, घायल वृषभ का चित्र भी यहाँ से प्राप्त हुआ है। तो राइट आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 28 देखेंगे, अल्तामीरा की गुफाएं किस देश में है? यहाँ पर आंसर शो हो रहा है, तो ये है आपका स्पेन में है। <coughs> सॉरी, थोड़ी सी तबीयत हमारी ठीक नहीं है। अल्तामीरा की गुफाएं किस देश में है? तो ये स्पेन में है। और ये क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। स्पेशली यूथ कंपटीशन के सभी प्रश्न आपके सामने लाने का एक ही उद्देश्य है कि आप देखिए कौन सा क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है। <clears throat> ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 29, अल्तामीरा की गुफाओं में किस जानवर का चित्र अधिक दिखाई पड़ता है? बैल, हाथी, भालू, जंगली भैंस। अल्तामीरा की गुफाओं में किस जानवर का चित्र अधिक दिखाई पड़ता है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी जंगली भैंस। ठीक है, अल्तामीरा की गुफाओं में जंगली भैंस का चित्र सर्वाधिक दिखाई पड़ता है और इस गुफा में लगभग 150 चित्र है, याद रखेंगे। और जंगली बकरा, जंगली घोड़ा, बारहसिंगा, हिरनी, ये सभी चित्र भी हैं, लेकिन यहाँ पर जंगली भैंसे का चित्र जो है वो अधिक दिखाई पड़ता है। राइट आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 30, स्पेन की प्रागैतिहासिक चित्रकला में चित्रित है, क्या चित्रित है? रेनडियर, मानव, बाइसन, उक्त सभी। स्पेन की प्रागैतिहासिक चित्रकला में क्या चित्रित है? तो स्पेन की जो प्रागैतिहासिक चित्रकला है इसके अंतर्गत कौन कौन सी गुफाएं आती हैं? अल्तामीरा, नियो गुफा, पिंडाल गुफा और कोलानालाज गुफा, कुवा देल कास्तिलो, ये सभी गुफाएं आती हैं। यहाँ पर बाइसन, जंगली अश्व, हिरनी, बारहसिंघा, लंबे सींग वाले जंगली बकरा, सुअर, ये सभी कुछ चित्रित है। ठीक है, तो यहाँ पर आपसे क्वेश्चन किया गया कि स्पेन की प्रागैतिहासिक चित्रकला में क्या चित्रित है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उक्त सभी, मानव भी है, रेनडियर भी है और बाइसन भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 31, सर्वप्रथम अल्तामीरा गुफा में चित्रों की खोज किसने की? D Pirani, Maria Sautuola, E Riviere, H Breuil. सर्वप्रथम अल्तामीरा की गुफा में चित्रों की खोज किसने की? तो हमने बताया है मारिया सातुओला। राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, मारिया सातुओला ने खोज की। अल्तामीरा गुफा की खोज जो है मारिया सातुओला नामक एक बच्ची ने की थी और इस गुफा को देखकर मारिया सातुओला ने इसे किस नाम से संबोधित किया था? तो याद रखेंगे the roof of the great hall. ये भी क्वेश्चन आपका बनता है, the roof of the great hall नाम से संबोधित किया था किसने? मारिया सातुओला ने। और यह गुफा किससे बनी है? चूना पत्थर से बनी है और इसके अधिकांश छत पर बनाए गए हैं चित्र, यानी कि इसके जो छत पर चित्र बनाए गए हैं। और इसका निर्माण गीली दीवार पर हाथ की अंगुलियों से किया गया है, फीतों के समान। और इस गुफा की लंबाई 6 से 7 फुट है, ऊंचाई 6 मीटर, चौड़ाई 6 फुट है। यहाँ पर अधिकांश चित्र बाइसन के मिलते हैं और लगभग 150 के करीब चित्र यहाँ पर प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 32, स्पेन की अल्तामीरा के समकक्ष कहाँ के शिला चित्र हैं? पंचमढ़ी के, लखुनिया के, बेलारी के, काली खोह के। स्पेन की अल्तामीरा के समकक्ष कहाँ के शिला चित्र हैं? राइट आंसर है ऑप्शन ए, पंचमढ़ी के। ठीक है, पंचमढ़ी महादेव पर्वत श्रृंखला में जो स्थित है। राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 33, अल्तामीरा के गुफा चित्र किस काल के हैं? पुनरुत्थान काल, बरोक काल, प्रागैतिहासिक काल, बाइजेंटाइन काल। अल्तामीरा के गुफा चित्र किस काल के हैं? तो ये आपके हो जाएंगे प्रागैतिहासिक काल के। राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
क्वेश्चन नंबर 34, यूरोपीय प्रागैतिहासिक चित्रों के प्रमुख केंद्र कहाँ पर स्थित हैं? यूरोपीय प्रागैतिहासिक चित्रों के प्रमुख केंद्र कहाँ पर स्थित हैं? यूनान एवं मेसोपोटामिया में, उत्तरी फ्रांस एवं इंग्लैंड में, उत्तरी स्पेन एवं दक्षिणी फ्रांस में, इटली एवं फ्रांस में। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन सी, उत्तरी स्पेन एवं दक्षिणी फ्रांस में। राइट आंसर होगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 35, 1879 में स्पेन में किस गुफा की खोज हुई? Font de Gaume, Altamira, La Motte, Lascaux. 1879 में स्पेन में किस गुफा की खोज हुई थी? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अल्तामीरा गुफा की खोज हुई थी। ठीक है, कब हुई थी? 1879 में, और ये कहाँ पर है? स्पेन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 36, अल्तामीरा की गुफाओं में किस जानवर का चित्र अधिक दिखाई पड़ता है? अल्तामीरा की गुफाओं में किस जानवर का चित्र अधिक दिखाई पड़ता है? बैल, हाथी, भालू, जंगली भैंसा। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, जंगली भैंसा। ठीक है, जंगली भैंसे का चित्र वहां पर अधिक बना हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 37 है, पूर्व से पश्चिम सही कालानुक्रमिक अनुक्रम का चयन करें। बामियान की विराट बुद्ध प्रतिमा, सांटा सोफिया, पार्थनान, मगाओ गुफाएं। ऑप्शन ए था। ऑप्शन बी है सांटा सोफिया, पार्थनान, मगाओ गुफाएं, बामियान की विराट बुद्ध प्रतिमा। ऑप्शन सी में है पार्थनान, मगाओ गुफाएं, बामियान की विराट बुद्ध प्रतिमा, सांटा सोफिया। ऑप्शन डी कह रहा मगाओ गुफाएं, बामियान की विराट बुद्ध प्रतिमा, सांटा सोफिया, पार्थनान। अब यहाँ पर आपको पूर्व से पश्चिम की ओर सही कालानुक्रमिक अनुक्रम का चयन करना है। ठीक है, तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन डी। सबसे पहले होगा आपका मगाओ गुफाएं, फिर बामियान की विराट बुद्ध प्रतिमा, फिर सांटा सोफिया, फिर है आपका लास्ट में पार्थनान। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। तो क्वेश्चन यहीं पे कंप्लीट होते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट और भी फैक्ट जान लेते हैं। तो यहाँ पे बात की गई है अल्तामीरा गुफाओं की। ठीक है, इंपॉर्टेंट है सभी के लिए, इसको ज़रूर पढ़ लीजिएगा। देखेंगे अल्तामीरा गुफा। तो अल्तामीरा गुफा की जो छत है ये अनेक स्थानों पर 6 से 7 फुट ऊंची है, जिससे छत के चित्र देखने के लिए झुकना या लेटना पड़ता है। इस गुफा में कुल 150 चित्र मिले हैं और सातुओला ने इसे क्या कहा है? The roof of the great hall नाम से संबोधित किया है। 1879 ईस्वी में स्पेन में अल्तामीरा गुफा की खोज हुई। अल्तामीरा गुफा की खोज सर्वप्रथम 12 वर्षीय बालिका मारिया सातुओला ने की। यहाँ से आपके प्रश्न बनते हैं।
विश्व में प्रागैतिहासिक मानव द्वारा अंकित सर्वप्रथम चित्र कहाँ से प्राप्त हुआ है? अल्तामीरा गुफा से। अल्तामीरा गुफा कहाँ स्थित है? ये स्पेन में स्थित है। प्रागैतिहासिक कालीन गुफा अल्तामीरा को सिस्टाइन चैपल भी कहा जाता है, ये भी आपका प्रश्न बनता है। अल्तामीरा गुफा में सर्वाधिक चित्र किसका है? तो जंगली भैंसे का है। अंगुलियों से बनाई गई रेखाएं कहाँ से मिलती हैं? अल्तामीरा गुफा से मिलती हैं। स्पेन की और भी जो गुफाएं हैं, अल्तामीरा गुफा, कोवालानाज गुफा, कुवा देल कास्तिलो गुफा, नियो गुफा, पिंडाल गुफा, सेंटियन गुफा, लास कारेक्स गुफा, ला पिलेटा गुफा यानी येन्या द किदीमो गुफा, ये सभी हैं। कहाँ पर हैं? स्पेन में है। पाश्चात्य कला की प्लेलिस्ट अगर आपने नहीं देखी है अभी तक तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है चैनल पर विजिट करें और पाश्चात्य कला के जितने भी वीडियो है उस प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे आपको, तो उसे ज़रूर आप देख लीजिएगा। अल्तामीरा गुफा, पिंडाल गुफा, इन सभी के प्रश्न वहाँ पे अलग से कराए गए हैं। चलिए कुछ और इम्पोर्टेंट जानकारी देख लेते हैं। यहाँ पर व्याख्या दी गई है अल्तामीरा गुफा की। अल्तामीरा गुफा की खोज मारिया सातुओला नामक बच्ची ने की थी। इस गुफा को देखकर मारिया सातुओला ने इसे the roof of the great hall नाम से संबोधित किया। इस गुफा में चूना पत्थर पर चित्रकारी की गई है और ये चित्र अधिकांश छत पर बनाए गए हैं, जिनका निर्माण गीली दीवार पर हाथ की अंगुलियों से फीतों के समान की गई है। इस गुफा की लंबाई 6 से 7 फुट है और ऊंचाई 6 मीटर, चौड़ाई 6 फुट है। इस गुफा में अधिकांश बाइसन के चित्र बनाए गए हैं। इसमें 25 बहुरंगीय चित्र पाए गए हैं। अल्तामीरा में लगभग 150 चित्र मिले हैं। तो आज के इस वीडियो में ये चैप्टर यहीं पे कंप्लीट होता है। आपने यूरोपीय प्रागैतिहासिक कला के सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को किया और इसके 2 वीडियो हैं और इसके बाद हम जो वीडियो देंगे आपको उसमें हम प्राचीन विश्व की कला के प्रश्नों को लेकर आएंगे। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Shivani art classes के साथ ज़रूर जुड़े। अपनी अगर बेस्ट प्रिपरेशन आप करना चाहते हैं तो हमारे साथ जुड़ें और बेहतर तैयारी करें। सेल्फ स्टडी आपको करते रहना है, रिवीजन आपको करते रहना है। <clears throat> साथ में हमारी तरफ से जो हेल्प हो सकेगी वो हम बिल्कुल आपकी हेल्प करते रहेंगे। तो प्राचीन विश्व की कला के क्वेश्चन आपको इसके बाद के वीडियो में दिए जाएंगे। आज का वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.